हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु माई चैनल आज मैं आपको ब्रेड की एक अनोखी रेस्पी पताने जा रही हूँ इसके लिए हमें चाहिए 50 ग्राम चीनी नारियल का बुरादा ब्रेड के स्लाइस एक कप दूद अब इसे हम साइड से कट करेंगे इसी तरह से अब हम इसे पाउडर कर लियंगे अब हमने इसे पाउडर कर लिया है अब इसको हम दूद में पकाएंगे एक पैन गरम करके इसे हम दूद डालेंगे इसे हम दूद हमने पहले से बाल करके रखा था अब इस गरम हो गया है अब इसमे डड का पाउडर डालेंगे अबस पाउडर गडर बालेंगे अबस पाउडर इसमेचिक पर इंड़ कुदी अबसे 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 वाग्डर बालेंगे विष्णा आपठी तरह नार। भी डालेंगे, नारियल का बुरादा डालेंगे, और मिक्स करेंगे, घी डालने से तले में चिपकता नहीं है, इसे हम अच्छी तरह सिमिक्स करेंगे, इसमें हम एक चम्मा चिवी डालेंगे, अब अच्छे से पक गया है, इसे हम ठंडा करेंगे, अच्छा असनी बनाने के हाप कप पानी डालेंगे, 50 ग्राम चीनी, अब इसमें हम खूड कलर मिलाएंगे, एक ग्रीन कलर है, गर्ष आफ करके, अब हम सुगर सिरफ को ठंडा करेंगे, हाथ में घी लगा के, हम इसी तरह से बॉल बना लेंगे, अब हमने बॉल को बना लिया है, अब इसमें हम ट्रांसफर करेंगे, अब सुगर सिरफ में हम 20 मिनद तक छोड़ देंगे, कल हमने कैंडी बनाया था, उसका सुगर सिरफ बचा था, सिर्फ हारा कलर बनाई, अब सुगर सिरफ इसमें अपजोब कर लिया है, हम इसे बाहर निकालेंगे, अब इसमें हम नारियल का बुरादा लगाएंगे, ऐसे हम तीनों कलर में लगा लेंगे, देखिए फ्रेंट्स हमने नारियल का बुरादा लगा लिया है, यह बच्चों को बहुत ही पसंद है, यह हेल्दी और टेस्टी मिठाई बनके तयार है, यह बहुत ही जल्दी बन जाती है, मेरी रेस्पी कैसी लगी, लाइक, सेयर और सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकान पर क्लिक कीजिए, मेरी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए, नेट वीडियो को साथ फिर मिलेंगे, तब तक लिए, बाबाई,